हेलो एवरिवान वेलकम टो अखिल प्रिया क्लासेज मैं हूँ प्रियंका खिलेश दिक्षित और जैसे कि हम क्लास 9 का चैप्टर टिशू कर रहे थे तो अपनी रीसिंट वीडियो में हमने प्लांट टिशू के बारे में अल्रेडी डिस्कस कर लिया था उसे आप चैनल की वी वीडियो में डिसकस करेंगे अनिमल टिशू के बारे में सो एनिमल टिशू को डिसकस करने से पहले हम डिसकस कर लेते हैं कि इस चैप्टर में हम एनिमल टिशू के अंदर किस किस के बारे में डिसकस करेंगे तो देखिए जैसे कि एनिमल होता है ठीक है एनिमल किस के अंदर categorize होते हैं mammal के अंदर और हम human beings भी categorize होते हैं mammals के अंदर तो हम इस chapter में जो भी animal tissues पढ़ने जा रहे हैं वो हम humans के लिए भी applicable हैं ओके तो यह ध्यान रखेगा हम जो भी discuss करेंगे इस chapter में that will be applicable to our human body also ओके तो animal tissues जो हैं वो चार types में categorize होते हैं epithelial जिसे आप normally आप epithelium के नाम से भी कहीं कहीं सुनेंगे muscular, connective and nervous यह चार types के animal tissues जो हैं हम पढ़ेंगे epithelial जो है उसे आप protective tissue भी बोल सकते हैं और covering tissue भी बोल सकते हैं क्योंकि यह protection के लिए responsible होता है covering देता है ठीक है muscular जो है जैसे कि नाम suggest कर रहा है muscular जो है यह muscles में present होता है और contractile tissue के नाम से भी जना जाता है क्योंकि आपको पता है कि जो हमारे muscles होते हैं वो contractile होते हैं और क्या करते हैं relax करते हैं that is why muscular tissue is also known as contractile tissue connective tissue का जो नाम है connective tissue का जो नाम है उससे हमें यह पता चल रहा है कि यह packing tissue होता है एक तरह से ठीक है ये दो चीजों को आपस में क्या करेगा connect करेगा उन्हें pack कर देगा ओके इस वज़े से इसे क्या कहा जाता है packing tissue nervous या फिर nerve cell जो है वो coordination के लिए responsible होता है हमारी body में जितने भी messages हमारा brain जो है body को दे रहा है different organs को दे रहा है that will be coordinated by our brain यानि कि nervous cell इससे coordinate हो रहे है इस वज़े से इसे क्या बोलते है coordinate tissue तो हम इस वीडियो में आज discuss करेंगे epithelial tissue को और उसके क्या-क्या types होते हैं, क्या role है क्या function है, इसको discuss करते हैं तो चलिए, वीडियो को end तक देखिएगा epithelial tissue जो है, उसे protective covering form में होता है जो की क्या करता है protection देता है, एक continuous sheet के रूप में ओके, ये continuous sheet होती है जो की क्या करती है protect करती है, cover करती है tissues को, तो इसका मतलब है अगर वो cover कर रही है, तो वो क्या होगी वो outer surface पे होगी और इसके साथ ही क्या होता है ये most organs और cavities जो होते है, body के अंदर उनको cover करती है, protection देती है ठीक है, और उसके साथ ही क्या करती है एक barrier form करती है barrier किस चीज का, कि जो different different organs हमारे body के अंदर है उन्हें क्या है, easily differentiate कर सके, separate हो जाए जिसकी वज़े से हमें क्या है, easily हम find out कर सके, कि कौन सा, कौन सा organ है, ठीक है, तो ये barrier बनाती है कि हाँ, separate करती है एक organ को, दूसरे organ से जैसे कि skin होता है, ये भी क्या है protective shield है हमारी body के अंदर तो ये क्या है, epithelial tissue है उसके साथ ही जो हमारे lining of mouth है mouth के अंदर जो lining है, that is also क्या कर रही है, teeth को और हमारे mouth को differentiate कर रही कर रही है, lining of blood vessels है, इसी तरह हम और भी example जो है, उन्हें discuss करेंगे ठीक है, ये cells जो होते हैं वो क्या होते हैं, बहुत ही tightly packed होते हैं, इनमें जो आप structure देखेंगे, तो वो structure हम जब आगे भी picks में देखेंगे तो क्या होगा, ये cells जो होते हैं बहुत ही tightly packed होते हैं और continuous sheet बनाते हैं, ठीक है ऐसा नहीं होता कि continuous नहीं है, अलग-अलग जगे बिलकुल cells जो हैं, बहुत ही tightly pack होकर continuous sheet बनाते हैं फिर उसके साथी के small amount of cementing material between them, अब आपको याद होगा कि हमने जब plant tissue पढ़े थे तो हमने उसमें पढ़ा था कि cementing tissue या cementing material होता है वो क्या होता है, लिगनिन ठीक है, जो क्या करता है hardness देता है, प्रोटेक्ट करने के लिए तो जो epithelial tissue होता है उसमें जो cementing material होता है वो बहुत कम amount में होता है आप देख सकते हैं कि जो हमारी skin है वो क्या है, outer covering है वो protection दे रही है तो उसमें क्या है, इस cementing material का बहुत ही कम amount है, that is why हमारी skin क्या होती है, soft होती है अगर यही cementing material जो है बढ़ जाए, इसकी मात्रा बढ़ जाए quantity, तो क्या हो जाएगा हमारा skin जो है, वो काफी hard हो जाएगा लेकिन ऐसा नहीं होता है इसका मतलब है, कि जो cementing material है animal tissues में यह हम यह कह सकते हैं epithelial tissue में, तो वो क्या होता है बहुत कम होता है, जिसकी वज़े से हमारी skin बहुत soft होती है, almost no intercellular spaces, because क्योंकि बहुत ही tight pack होता है tight pack होता है, और साथ ही क्या होता है, continuous sheet बना रहा है तो इसकी वज़े से क्या है, intercellular spaces जो होती है, वो बिलकुल भी नहीं होती है, बिलकुल ना की बराबर होती है, और जो यह separate होते हैं, जैसे tissues क्या है एक दूसरे tissue से separate होंगे, तो उनके नीचे क्या है, basement membrane आपको दिखाई देगी, ठीक है तो एक दूसरे से एक इस membrane से separate होते हैं, basement membrane से, यह epithelial tissue जो है, यह एक बहुत important role play करते हैं, exchange of material between the body and the environment, यानि कि body और environment के बीच में कोई भी material का exchange होगा, उसमें क्या है, पूरा help करते हैं, और उसके साथ ही क्या है, body के, और body के other parts में जो भी कुछ exchange होना है, materials उसमें भी यह facility provide करते हैं, so I hope कि इतना आपको clear हो गया होगा, आप अगर चाहें तो इसका screenshot ले सकते हैं और अपने notes prepare कर सकते हैं अब अगर हम बात करते हैं epithelial tissue की, तो epithelial tissue भी जो है, वो आगे चार categories में categorize है तो epithelial tissue जिसे हम protective tissue के नाम से भी जानते हैं, या फिर covering tissue के नाम से भी जानते हैं, और कहीं-कहीं आप इसे epithelium के नाम से भी सुनते होंगे, so उसे क्या है, चार categories में divide किया गया है, so first one is squamous then cuboidal columnar and stratified squamous, इन चारो categories को हम detail में पढ़ते हैं discuss करते हैं तो सबसे पहले category हमारे पास squamous epithelial tissue तो यह देख सकते हैं, जिसे हमने पहले अभी पीछे बात की है discuss किया था हमने की cells जो हैं, बहुत ही closely packed होते हैं आप structure में देख सकते हैं कि cells जो हैं इतना closely packed हैं इनका जो continuous sheet बना रहे हैं और क्या होता है इनके बीच में intercellular spaces बिल्कुल भी नहीं दिखाई देरी, so यहां आप देख सकते हैं structure में, so squamous epithelial tissue जो हैं, इन में extremely thin होती है, यह एक layer होती है, ठीक है layer of cells है, layer of cells है जो कि क्या है, extremely thin है यहां पर आप देख सकते हैं cells जो है, कैसे है, flat in structure है okay, irregular shape है, यहां पर आप कोई बोल नहीं सकते हैं, कि हाँ oval है, यह circle है, यह क्यों वाइडल है, जो हम आगे पढ़ेंगे, so यहां पर क्या irregular shape है so यह squamous epithelial tissue क्या हो गया, extremely thin होता है cells जो होते है, वो flat होते है, और irregular shape के होते ही जो black black आपको दिखाई दे रहा है, यह क्या है, इनके बीच में, जो cell के अंदर क्या है, nucleus present जो squamous epithelial tissue है वो भी क्या है, फर्दर दो categories में divided, okay एक होता है simple squamous एक होता है stratified squamous, अब अगर एक ही layer ले रहे हैं, तो that is simple squamous, ध्यान दीजेगा अगर आप एक ही कोई thin layer ले रहे हैं, जिसमें cells flatly arranged हैं so that will be simple squamous और क्या होगा, यह delicate lining जो है, उसको बनाएंगे form करेंगे, delicate lining form करेंगे, क्योंकि यह single layer है यह present होता है osophagus में, यह lining of mouth, आपने देखी होगी, आपके lining, जो है, mouth के अंदर वो क्या है, simple layer है, okay, single layer present है stratified squamous, इसको देखी आप stratified क्या होगा, जब इस तरह की कई सारी layer हम एक दूसरे के उपर arrange कर देंगे cells are arranged in layer, अब जैसे के हम क्या करदेंगे, layering कर देंगे cells की, इसी simple काफी सारे arrangement देंगे यानि कि एक के उपर एक layers दे देंगे तो वो क्या बना देगा stratified squamous, stratified क्या है stratation से बनाया, ठीक है यह क्या करता है, prevent करता है wear and tear यानि कि बहुत हमारी body के अंदर क्या है, एक अच्छी protection हमारे को provide करता है जैसे कि हमारी skin है, ओकी काफी सारी layer है हमारी skin में, ओकी, यह होता है stratified so I hope कि squamous epithelial tissue आपको clear हो गया होगा, कि यह क्या होता है, thin layer होती ही, जिसमें cells जो है, irregular shape के होते हैं flat होते हैं, simple or stratified में इसको differentiate किया गया है further divide किया गया है simple, अगर हम एक layer की बात करते हैं, तो that will be simple और बहुत सारी squamous simple की ही layer जब एक दूसरे के उपर लगा देंगे तो वो क्या बन जाएगा stratified okay, so अब हम पढ़ते हैं columnar को, तो columnar में देखिए, यहां पर आपको दिखो, structure जो दिखाई आपको कॉलम यानि कि tall epithelial cells जो है आपको दिखाई दे रहे हैं, तो tall epithelial cells जो है pillar like structure जो है form कर रहे हैं, तो इस वज़े से क्या होता है, इनका shape है, इसलिए इनको क्या बोला जाता है, column होने की वज़े से columnar epithelial tissue कहा जाता है यह किसलिए अकर होते हैं, यह करते हैं सबसे important role इनका जो important role है, वो क्या absorption करते हैं, और secretion करते हैं, secretion किस चीज की होगी body के अंदर, secretion होगी digestive juices की होगी, sweat की होगी, और hormones जो हैं, उनकी secretion होगी so columnar का जो काम है, वो यह है कि absorption करेगा nutrients का material जो भी और साथ में क्या होगा, secretion होगा उसके साथ ही यह क्या करता है facilitate करता है movement across the epithelial barrier अब क्योंकि absorption कर रहा है तो absorption environment से भी होगी और other parts से भी होगी तो इस वज़े से यह जो barrier बनाया हुआ उसके through जो है facilitate करेगा movement को ओके इसमें क्या होते हैं small hair like structure होते हैं ऐसे इसकी outer surface पे क्या होगा आपको small hair like projections जो हैं दिखाई देंगे जिसे आप क्या कहेंगे cilia okay it has hair like projections called cilia यह cilia कहां होंगे outer surface पे प्रिजेंट होंगे यह यह देखिए यहां पर क्या hair like structure जो है वो मुझेन हैं सीली आखते हैं अब ये राए प्रक्ट्चर आप पढ़ा था है रूट्स के अंदर प्लांड की रूट्स में भी क्या होते हैं पिल्च फिर क्या करें एकशि Phi स्थ में क्या करता है यह movement होते रहेंगे movement होने की वज़े से क्या होगा जो mucus इसमें बनता है वो क्या करेगा forward होता रहेगा और इसे clear करता रहेगा साथ ही साथ clear भी करता रहेगा absorption भी होती रहेगी ओके तो यह था हमारा columnar epithelial tissue I hope यह आपको clear हो गया होगा तो अब हम बढ़ते हैं क्यूबाइडल epithelial tissue की तरफ तो यहाँ पर आपको देख सकते हैं कि यहाँ पर जो इसका structure है वो cube like structure हमें दिखाई दे रहा है इसमें जो cells present है उनका जो shape है वो क्या है cube है इस वज़े से इसे क्या बोलते हैं क्यूबाइडल epithelial tissue बोलते हैं और यह क्या करता है form करता है lining of kidney tubels यानि यह कहां present होता है kidney tubels की lining में present होता है और salivary glands में present होता है उसके साथ ही साथ जो cubedal epithelial tissue है वो क्या provide करेगा mechanical support provide करता है और इसका भी main function क्या होता है absorption करता है secretion करता है और protection देता है ठीक क्योंकि mechanical support दे रहा है तो क्या कर रहा है protection दे रहा हर और आप यहाँ पर देखेंगे की कोbackiner और cubital दोनों का role क्या है absorption और secretion का यहां पर क्यूबाइडल जो है साथ ही absorption और secretion के protection भी देगा because यह mechanical support देता है ठीक है यह present होता है sweat glands में जहां से क्या है sweat release होता है ठीक सेलेवरी glands से क्या release होती saliva thyroid gland कहां present होता है आपके neck में present होता है जिसका structure जो है butterfly like structure होता है इसका ठीक है यह आपके गले में जो प्रिजेंट होती thyroid glands वहाँ पर पाया जाता है क्यूबाइडल epithelial tissue साथ ही जो kidney की ट्यूबल्स की lining होती वहाँ पर प्रिजेंट होता है so I hope क्यूबाइडल आपको clear हो गया होगा कि क्यूब लाइक structure होता है जो कि mechanical support देता है absorption करता है secretion के लिए helpful है और साथी साथ sweat glands celery glands और thyroid glands जहां से क्या है secretion होना है वहाँ present होता है आपको clear हो गया होगा अब हमारे पास आता है glandular epithelium ओके सो यह एक तरह से क्या है modified columnar की ही form है modified form है सो क्या होता है इसमें involvement होता है production होती ठीक है यहां क्या होता है production होता है release होते है difference होते हैं डिफ्रेंट टाइप्स के जहां से भी sweat हो गया ठीक है gland से जो रिलीज होता है production होती है उनकी फिर रिलीज होता है कहां होता है जिसे sweat हो गया ठीक है saliva हो गया breast milk saliva कहां बनता है mouth में celery glands की वज़े से sweat कहां होती है sweat glands जो present होते हैं वहां से क्या है sweat release होता है जब समर्स होती है ठीक है breast milk कहां होता है जब कोई भी मदर जो है pregnant होती है delivery करती बेबी की उनके glands जो है breast milk निकलता है तो that is under glandular epithelium जो भी glands है जो कुछ भी secret करती है तो वो glandular epithelium के अंडर आएगा hormones जो है different types of hormones जो हमारी body के अंदर release हो रहे है उनका जो production है वो सारा कुछ की के अंडर आता है glandular epithelium के अंदर because this is the modified form of columnar so I hope कि आपको clear हुए होंगे कि epithelium जो है उनका क्या roll होता है कितने तरे क्यों होते हैं आपको clear हुआ होगा अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज वीडियो को जल्दी से जाके वीडियो को like करिए friends के साथ share करिए comment box में बता सकते हैं अगर कोई क्यों रही है suggestion है please आप बता सकते हैं और साथी साथ आप मुझे instagram akhilpria classes पे follow कर सकते हैं and मेरे channel को subscribe करिए अगर आप मेरे channel पे नए है thank you for watching this video